नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। आज हम राज्य के विभिन्न बोर्ड, समिति और आयोग जिनसे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आपके भर्ती एग्जामों में पूछे जाते हैं, उन्हीं को लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं। तो ये जो प्रश्न अपने होंगे वो कंपटीशन बेस्ड होंगे, जो आपके कोई भी कंपटीशन दे रहे हों तो वहाँ आपको ये देखने को मिलेंगे और यहाँ से आपके प्रश्न सही होने वाले हैं। तो राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग की सबसे पहले हम बात करेंगे। तो पहला जो अपना आयोग है वह है राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग। तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी पारित किया गया था, ये आपको ध्यान है। ये पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ सत्तासी को लागू हुआ था। छब्बीस मई उन्नीस सौ अट्ठासी को राज्य आयोग का गठन किया गया और इसका मुख्यालय बना दिया था जयपुर में। और इसके अध्यक्ष बनाए गए थे, प्रथम अध्यक्ष वो कृष्णमल लोढ़ा को बनाया गया। तो आपको याद हो गया कि राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी पारित हुआ था। ये लागू कब हुआ, इसकी इसकी स्थापना कहाँ की गई, इसका मुख्यालय कहाँ बनाया गया, इसके प्रथम अध्यक्ष कौन बनाए गए। दूसरा नेक्स्ट जो अपना आयोग है वो है राजस्व मंडल अजमेर। और राजस्व मंडल का जो कार्य है भू राजस्व संबंधी, भू अभिलेख संबंधी और भूमि का प्रबंधन करने संबंधी जो कार्य हैं वो इसी के कार्य हैं। ये कहने का मतलब ये एक अर्ध न्यायिक निकाय है। और इसकी स्थापना कब हुई, वो हुई एक नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसके प्रथम अध्यक्ष बनाए गए ब्रजचंद्र शर्मा। नेक्स्ट जो आयोग है अपना राजस्थान राज्य लोक सेवा आयोग। राजस्थान राज्य लोक सेवा आयोग राजस्थान का सबसे बड़ा भर्ती बोर्ड है। कहने का मतलब आरपीएससी, राजस्थान लोक सेवा आयोग, जिसकी स्थापना 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को अजमेर में हुई। घुघरा घाटी अजमेर में इसका मुख्यालय है। और इसके प्रथम अध्यक्ष बनाए गए थे वो कौन थे, एस के घोष। एस के घोष इनके प्रथम अध्यक्ष बनाए गए। नेक्स्ट जो आयोग होगा अपना वो होगा राज्य निर्वाचन आयोग और इसका मुख्यालय जयपुर में है। और इसका कार्य क्या है, राज्य निर्वाचन आयोग। निर्वाचन मतलब चुनाव संबंधी, ये तो पता है राज्य में चुनाव करवाने का कार्य। अब राज्य में चुनाव किसके, लोकसभा के या विधानसभा के या पंचायती राज के या नगरीय निकायों के। तो आपको पता होगा कि केंद्रीय निर्वाचन आयोग है वो लोकसभा और विधानसभा के चुनाव तो करवाता है राज्य में, लेकिन पंचायतों के चुनाव नहीं करवाता। तो पंचायतों के चुनाव अब किसके कौन करवाएगा, राज्य निर्वाचन आयोग। और इसके इसकी स्थापना कब हुई थी, तो राजस्थान पंचायती राज अधिनियम पारित हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे। ये उन्नीस सौ चौरानवे वाला भी कई बार पूछा जाता है।
और इसका गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे को। इसके प्रथम अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? प्रथम आयुक्त कौन बनाए गए थे? अमर सिंह राठौड़। राज्य निर्वाचन आयोग का कार्यकाल, कार्यकाल बहुत बार पूछा जाता है, पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो जाए वो ही राज्य निर्वाचन आयोग का कार्यकाल होगा। किसी भी व्यक्ति का जो निर्वाचन आयुक्त बना है उसको या तो कार्य करते हुए पाँच साल हो गई हो या उसकी उम्र है वो पैंसठ वर्ष हो गई हो, यानी कोई सी भी उम्र है वो पहले हो जाए वो ही उसका कार्यकाल होगा। राज्य वित्त आयोग, वित्त यानी धन संबंधी, तो राजस्थान में प्रथम राज्य वित्त आयोग का गठन कब हुआ? इसके प्रथम अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? कृष्ण कुमार गोयल। और राज्य वित्त आयोग राज्य सरकार और पंचायती राज संस्थाओं एवं शहरी स्थानीय जो निकाय हैं उनके मध्य वित्तीय बंटवारे संबंधी परामर्श देने का कार्य करता है। और वित्त आयोग का गठन पाँच वर्ष के लिए करता कौन है? राज्यपाल। वित्त आयोग का गठन कौन करता है? राज्यपाल। कितने वर्ष के लिए? पाँच वर्ष के लिए। लोकायुक्त, लोकायुक्त का कार्य क्या है ये आपको पता है। अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ तिहत्तर को I D दुआ इसके प्रथम अध्यक्ष बनाए गए थे। किस वर्ष? उन्नीस सौ तिहत्तर को प्रथम लोकायुक्त बनाए गए और इनका मुख्यालय, लोकायुक्त का मुख्यालय रहता है जयपुर। राजस्थान सिविल सेवा अपील प्राधिकरण आरकैट, इसका गठन राज्य कर्मचारियों के सेवा संबंधी मामलों के विवादों के निपटारे के लिए एक जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर से किया गया और जयपुर में स्थित है। अधिकरण की एक पीठ जोधपुर में भी है। केंद्रीय प्रशासनिक अपीलीय न्यायाधिकरण राज्य में केंद्रीय कर्मचारियों के सेवा संबंधी मामलों का निपटारा करता है। जयपुर और जोधपुर में ये कार्यरत है। नेक्स्ट जो अपना आयोग होगा वो होगा मुख्य सतर्कता आयोग या आयुक्त। 28 मार्च 2001 को आर सी नायर राज्य के पहले मुख्य जो सतर्कता आयुक्त बनाए गए थे वो थे। और मुख्य सूचना आयोग की, की हम बात करें, मुख्य सूचना आयुक्त की, तो सूचना का अधिकार अधिनियम लागू हुआ था अपना 12 अक्टूबर 2005 को और इसके तहत सूचना आयोग का गठन 2006 में किया गया, अप्रैल 2006 में। 12 अक्टूबर 2005 को लागू हो गया और इसका गठन कर दिया गया अप्रैल 2006 में। राज्य के पहले सूचना आयुक्त बना दिए एम डी कोरोनी और इसका मुख्यालय रखा गया जयपुर में।
नेक्स्ट जो अपना आयोग है वो है राज्य मानवाधिकार आयोग या मानव अधिकारों की रक्षा के लिए राजस्थान में एक आयोग काम करता है और उसका नाम है राज्य मानवाधिकार आयोग। इसकी स्थापना कब होती है पहली बार? तो इसका मुख्यालय जयपुर में है और इसकी स्थापना 18 जनवरी 1999 को हुई और इसने कार्य शुरू कब किया? मार्च 2000 में। ये राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में बहुत बार पूछा जाता है, इसकी स्थापना से संबंधित। राज्य महिला आयोग, अब महिलाओं की समस्याओं को सुनने के लिए राज्य स्तर पर एक आयोग बना हुआ है, राज्य महिला आयोग, और उनके अधिकारों के लिए कार्य कर रहा है। 15 मई 1999 को जयपुर में इसका गठन किया गया था और इसकी अध्यक्ष बनाई गई श्रीमती कांता खतूरिया, राज्य महिला आयोग के। राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, स्टेट लीगल सर्विस जो अथॉरिटी है, स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी, इसका गठन जयपुर में किया गया और ये केंद्र सरकार ने एक अधिनियम पारित किया था 1987 में। उसी के तहत राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण का भी गठन किया गया, उसका मुख्यालय बनाया गया जयपुर में। तो ये आपके भर्ती एग्जाम में राजस्थान से संबंधित कोई भी भर्ती एग्जाम में हो, वहाँ पे आयोग और इनसे संबंधित प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो नेक्स्ट जो भी भर्ती एग्जाम आप देंगे, यहाँ से आपके कई प्रश्न पुटअप होने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण सूचना के साथ। इस तरह की जानकारी पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक ऑल the best.